हेलो फ्रेंड, नमस्ते, गुड मॉर्निंग, सुप्रभात। बहुत ही आसानी से उगाई जा सकती है घर में इतनी सारी ऑर्गेनिक सब्जियाँ। तो ये मैंने मेथी लगाई है एक महीना पहले, तो इसमें सारे मेथी के अवेजी हमें चौलाई की भी सब्जी मिल जाती है। हम एक बार अंदर सीड्स डाल देते हैं तो यहाँ पे देख सकते हैं, ये है स्पिनिच, मलबार स्पिनिच है। और यहाँ मैंने आलू भी उगाए हैं, तभी ये कुछ दिन का ही रिजल्ट है, पंद्रह दिन का। हम ऐसे बहुत सारे प्लांट्स अपने घर में सब्जियाँ उगा सकते हैं। मिर्ची का है, एक बार हम मिर्ची का प्लांट्स लगाते हैं तो वही बीज गिर के अच्छे से प्लांट्स बन जाते हैं। तो और जैसे ही हमारे घर में इतनी सारी सब्जियाँ रहती है तो हमें इतना ज़्यादा बाहर से सब्ज़ी लाने की गरज नहीं रहती है। सब्ज़ी थोड़ी कम मिलती है, लेकिन जो आनंद रहता है, जो मानसिकता रहती है हमारी, जो हमने बनाया है खुद ने, इतना सारा हमें बच्चों को नॉलेज मिल जाता है, सब्जियों की पहचान हो जाती है। खेतों में तो हम जा नहीं सकते हैं क्योंकि अपने घर में ही हम खेत से ऐसे सब्जियाँ उगा सकते हैं, थोड़ी क्यों ना हो, लेकिन बहुत अच्छा लगता है, बहुत सुकून मिलता है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये गोभी का प्लांट्स है, मैंने छोटी सी लगाई थी तो सैपलिंग, तो आज देखिए इतना बड़ा प्लांट हो रहा है। बच्चों को बहुत अच्छा लगता है सब देखने से। बैंगन तो काफ़ी दो साल से हुए हैं। और ये पालक है जो हम मार्केट से पालक लाते हैं, मैं वही पालक को डेंटल उसमें लगा देती हूँ और वही पालक मेरी सालों साल चलती है। तो ये बैंगन का प्लांट्स तो पुराना हो गया है, उसको मैंने हार्ड प्रूनिंग कर दिया है। ये कुछ सरसों की सब्ज़ी अपने आप ही बीज गिर जाते हैं। ये है मूली का है, मूली को सीड्स आ रहे हैं, इसी के बीज से मैं मूली भी उगाती हूँ। तो हमेशा मूली को पानी देना है, नहीं तो पानी सूख जाते हैं। ऐसे फ्लावर्स प्लांट्स है। और यहाँ पे है मिर्ची का प्लांट्स है, टोमेटो का प्लांट्स है, कुछ चेरी टोमेटो है, ये मिर्ची गोल मिर्ची है। और यहाँ पे बैंगन का प्लांट्स है, ये नया बैंगन का प्लांट्स है और बहुत अच्छे से हो रहा है और बहुत ही हेल्दी प्लांट्स है ग्रो बैग में। और जो जब मैं ग्रो बैग बनाई थी वो पूरा मैंने अपने गार्डन का कचरा डाला था। तो ये देख सकते हैं कड़ी पत्ता भी बहुत ही सुंदर हो रहा है और मैं हर जगह में लगाती हूँ। और ये मैंने टोमेटो के सैपलिंग लगाई थी, उसी में स्वीट पोटैटो के भी प्लांट्स निकल जाते हैं। अभी टाइम लगेगा क्योंकि मैंने कुछ दिन पहले लगाए थे। और ये नींबू का प्लांट्स है और इसको पहली बार इसको नींबू भी आए हैं और अभी देखा मैंने तो उसको फूल भी आ रहे हैं। ये मैंने नर्सरी से लगाया था और इसमें छोटे छोटे फूल आ रहे हैं। जो पहले आए थे तो वो पहले के थे, लेकिन आज जैसे मैंने रिपोर्ट किया तब से ये, ये प्लांट्स अभी नए फ्लावरिंग भी आ रहा है। तो हंड्रेड परसेंट ये मेरा प्लांट सेट हो गया है। और ये छोटे छोटे गमलों में, तेल के बॉटल में मैंने चेरी टोमेटो के छोटे सैपलिंग लगाई थी। कुछ गुलदाउदी का प्लांट्स है क्योंकि अभी गुलदाउदी का अच्छा से मौसम है।
तो हमारे गार्डन में फ्लावर्स प्लांट भी होना चाहिए। और कुछ हल्दी के प्लांट्स है, मैंने ये बहुत पहले से हल्दी लगा दी थी, इस हल्दी यानी मैंने ऐसी डाल देती थी, वहीं पे अपने आप मिर्ची के प्लांट्स भी निकल जाती है। मैंने कोई मिर्ची के प्लांट्स नहीं लगाए, वो बीज गिर जाते हैं। और ये देख सकते हैं सबसे सुंदर गुलदाउदी का प्लांट्स है, काफ़ी साल, एक साल से ज़्यादा हो रहा है, उसी ग्रो बैग में है। ग्रो बैग मेरी पूरी टूटी फूटी है, लेकिन प्लांट्स बहुत ही अच्छे से कलियाँ आ रही है, इतनी कलियाँ आई हैं कि पूछिए मत। और एक महीने के बाद इसके फ्लावर्स इतने खिलेंगे कि बहुत। यह है सरसों की साग, काफ़ी सरसों की साग अपने गा-, गार्डन में निकल जाती है, जो उसे बीज गिरते हैं। और हल्दी के प्लांट्स तो हर जगह में हम हल्दी का पत्ते का भी यूज़ कर सकते हैं। मैं इसके ऊपर इडली बनाती हूँ, बहुत ही एक फ्रेगरेंस रहता है। और यहाँ पे भी एक हल्दी का प्लांट्स लगा है और दिखने में भी बहुत सुंदर दिखता है केले के प्लांट्स के जैसा। और यहाँ पे मैंने पालक लगाई है, यहाँ की मैंने पूरी सैपलिंग निकाल के कहीं और मैंने शिफ्ट किया है, क्योंकि बहुत ज़्यादा दो दिन मैंने पानी नहीं दिया और ये प्लांट्स पूरे सूख गए थे। तो हम अपने सैपलिंग लगा सकते हैं। और यहाँ पे तुलसी को प्लांट में भी हल्दी निकल गई, हार्वेस्टिंग करना है क्योंकि हल्दी काफ़ी समय हो गई, हल्दी सूख रही है, तो अभी हम हार्वेस्टिंग कर सकते हैं। यहाँ पे भी एक बैंगन का प्लांट्स है और गेंदे के भी प्लांट इसमें बहुत सारे। और ये है पालक का है, और मैं पालक हमेशा लगाती रहती हूँ। ये दो साल के पहले का मेरा मिर्ची का प्लांट्स है, इसको भी मैंने हार्ड प्रूनिंग किया है, फिर से एक मिर्ची बन रही है। जो मार्केट से पालक लाते हैं वही पालक मैंने जगह खाली रहती है तो मैं उसमें लगा देती हूँ। और ये मेरा फ्रेश धनिया है, वन मंथ पहले का है, बहुत बढ़िया हो रहा है। थर्माकोल के छोटे-छोटे मैंने बॉक्स में लगाया है और बहुत ही खुशबूदार है। अपने घर का ऑर्गेनिक धनिया बहुत अच्छा रहता है। और गार्डन के वेजिटेबल के साथ हमने फ्लावर्स के भी प्लांट्स लगाना है, बहुत ही सुंदरता भी बढ़ती है, मन को भी बहुत अच्छा लगता है फ्लावर्स देखने से। और हज़ारों फ्लावर्स आ जाते हैं, ये देख सकते हैं दो महीने से फ्लावर्स आ रहे हैं, कुछ नए प्लांट्स बन रहे हैं। ये सब मैं कटिंग्स वगैरह नहीं लगाती, डायरेक्ट जो सूखे फूल रहते हैं वही मैं अपने गार्डन में डाल देती हूँ। यहाँ पे तो दो महीने से ज़्यादा फ्लावर्स आ रहे हैं और सूख भी रहे हैं और इसी का कलेक्ट कर देना है। बहुत ही सुंदर फूल दिखते हैं अपने गार्डन में गेंदे के। वीडियो पसंद है।